तो दोस्तों, सिबिल की दुनिया में, राइट अप कुछ ऐसे होता है, जैसे आपकी क्रेडिट रिपोर्ट में कुछ खास ट्रांजाक्शन, अकाउंट्स या परिस्थितियों पर रोश्नी डालना। इसे ऐसे समझिये, कि ये आपकी क्रेडिट प्रोफाइल में किसी भी समस्या या जानकारी को साफ करने के लिए एक विस्तरित स्पष्टी करण है। अब, राइट अप कोई ऐसा शब्द नहीं है, जिसे सिबिल सीधे तोर पर इस्तिमाल करता है, लेकिन इसे अकसर दो खास सं अंदर्भों में देखा जाता है। पहला, अगर आपके पास कोई नेगेटिव या विवादित एंट्री है, तो आप उसे समझाने के लिए एक कंजूमर डिस्प्यूट नोट चोड सकते हैं। दूसरा, जब आप गलत जानकारी के बारे में कोई विवाद उठाते हैं, तो अगर कोई डिफॉल्ट या अकाउंट रिस्ट्रक्चरिंग हुई हो, तो एक राइट अप बैंकों और वित्तिय संस्थानों को आपकी क्रेडिट हिस्ट्री को बेहतर ढंक से समझने में मदद करता है। साफ समझाया ना? जानकारी रखें और अपने क्रेडिट स्कोर को च समकते रहें।